प्रदेश में मिशन पेसेट प्लस को साद ने मंगलवार को एक आत्म परिसर में भाज यूमों के राश्टी उपाध्यक्ष एवं चतिसगर प्रभारी रंजन दास ने यूवा मोर्चा पतदिकारियों की बेठक ली बेठक में भाज यूमों के प्रदेश अध्यक्ष विजश शर्मा ने बताया कि प्रदेश में 25 लाग नए मद दाता हैं यूवा मोर्चा इन यूवाओं को पार्टी से जोडने घरगर संपर्क कर रहा है विजश शर्मा ने ये कहा कि 36 गड में भारती यंता पार्टी की सरकार बनने के बाद लोगों की जान बचाने के लिए सरकार ने संजीवनी एक्सप्रेस गर्बवती महिलाओं के लिए महतारी एक्सप्रेस की शुरुआत की है इसकी जानकारी 36 गड के नए युवाओं को दी जाएगी और निशी थी नए युवा चेहरे भारती यंता पार्टी को मद्दान करेंगे इसी बचास से आज भारती यंता युवा मोर्चा की बेठक रखी गई थी और भाजपा की योजनाओं की जानकारी जल्दा तक पहुँचा कर भाजपा के लिए वोट मांगेंगे भारती यंता पार्टी युवा मोर्चा प्रदेश अध्यक्ष विजैश शर्मा ने ये भी कहा कि 25 अक्टूबर को हेजराबाद में युवा मोर्चा का तीन दिवसिय बड़ा अधिवेशन होने वाला है इसमें 36 गड़ के युवा कारिकरता बर्चण कर हिस्सा लेंगे और चुनाओं में किस प्रकार से काम करना है इसकी जानकारी भी 36 गड़ के युवा कारिकरताओं को मिलेगी प्रदेश के 25 लाग नए मददाओं को साथने के लिए आज युवा मोर्चा की प्रदेश इस तरिय बैठक आयोजित की गई इस में युवा मोर्चा की कारिकरताओं को चुनाओं की जिम्मेदारी दी गई है और वन बूत 20 यूथ का काम कर रहे हैं रक्षा पास नहीं करते हैं मारवी तक नहीं पड़ते हैं तो जिनकी उमर 18 से उपर होती है ये 25 लाग की संक्या होती है युवा मददाताओं को ये बताने की जरूरत है कि 108 दबा देने से जो गाड़ी आती है एक्सिडेंट के स्थान पर ये हमेशा से नहीं आती है युवा मददाताओं को ये बताने की जरूरत है कि आपके गाओं में जो सडक है आप अपने मोटर सैकल से आते हैं ये हमेशा से नहीं रही है आपके जनम के समय भी नहीं रही है यहां मधदाताओं को बताने की जरूरत है कि महतारी एक्सप्रेस भी हमेशा से नहीं आती है